Hey everyone, welcome to Legally Woke series, where we discuss the monthly current affairs. Let's quickly sum up the major happenings of December 2020. शुरुआत करेंगे National Current Affairs से। प्रोफेसर संगीता श्रीवास्तव को इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की पहली विमेन वाइस चांसलर अपॉइंट किया गया है। इंडियन नेवी ने इस महीने ब्राह्मोस मिसाइल के एंटी शिप वर्जन को सक्सेसफुली टेस्ट किया। ये test Andaman and Nicobar islands पर किया गया है। रिसेंटली इन्फोसिस प्राइज 2020 अनाउंस किए गए। ये अवार्ड छह फील्ड्स में दिया जाता है और इस साल के विनर्स हैं doctor Prachi Deshpande for social sciences and humanities, professor Hari Balakrishna for engineering and computer science, doctor Rajan Sankara Narayanan in life sciences, professor Arindam Ghosh in physical sciences, Saurav Chatterjee in mathematical sciences and doctor Raj Chetty in social sciences. RBI के मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने अपना बाई monthly रिव्यू जारी किया है, जिसमें रेपो रेट है 4% और रिवर्स रेपो रेट है 3.35%। मीडिया एग्जीक्यूटिव उदय शंकर को एफआईसीसीआई के इंडस्ट्री चेंबर का नया प्रेसिडेंट चुना गया है। जनरल परमजीत सिंह को इंडिया का पहला deputy chief of army staff strategy appoint किया गया है। आरबीआई ने ये अनाउंस किया है कि वो रेगुलेटेड एंटिटीज के लिए digital payment security control directions introduce करने वाले हैं। ऐसा डिजिटल पेमेंट चैनल्स की सिक्योरिटी बढ़ाने और कंज्यूमर सर्विस को इम्प्रूव करने के लिए किया जाएगा। Indian Council of Cultural Relations ने global understanding of India project launch किया है। इसके अंडर आईसीएलआर बाकी कंट्रीज में पढ़ाई जा रही टेक्स्ट बुक्स का सर्वे करेगी, ये जानने के लिए कि इंडिया के बारे में क्या पढ़ाया जा रहा है। फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण ने स्मगलिंग इन इंडिया रिपोर्ट 2019-20 रिलीज की। इस रिपोर्ट में narcotic drugs, gold and foreign currency के स्मगलिंग ट्रेंड्स के साथ-साथ सिक्योरिटी एंड कमर्शियल फ्रॉड्स के बारे में भी काफी इंफॉर्मेशन दी गई है। ओवरऑल फाइंडिंग्स ये कहती हैं कि साल 2019-20 में डायरेक्टोरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस ने टोटल 412 स्मगलिंग केसेस डिटेक्ट किए, जिसमें 1949 करोड़ रुपए सीज किए गए और 837 इकोनॉमिक ऑफेंडर्स को अरेस्ट किया गया।
प्रजा फाउंडेशन के रिलीज किए हुए अर्बन गवर्नेंस इंडेक्स में ओडिशा टॉप पर रहा, followed by Maharashtra and Chhattisgarh, और मणिपुर एंड नागालैंड रहे बॉटम में। वहीं दिल्ली थर्टींथ रैंक पर रहा। पार्लियामेंट अटैक की नाइनटीन्थ एनिवर्सरी पर लोकसभा स्पीकर श्री ओम बिरला ने बुक रिलीज की है, जिसका इंग्लिश टाइटल है द शौर्य अनबाउंड और हिंदी टाइटल है समुंदर समावे बूंद में। यूनियन कैबिनेट ने हाल ही में डीटीएच ब्रॉडकास्टिंग सर्विसेज के फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को रीसाइज करके 100% कर दिया है। इसके साथ ही लाइसेंस पीरियड को भी 10 साल से बढ़ाकर 20 साल कर दिया गया है। रिसेंटली डिजिटल इंडिया अवार्ड्स 2020 दिए गए, जिसमें पहली कैटेगरी है इनोवेशन इन पैंडेमिक, जिसमें बिहार गवर्नमेंट को बिहार सहायता मोबाइल ऐप के लिए अवार्ड दिया गया। दूसरी कैटेगरी है एक्सेलेंस इन डिजिटल गवर्नेंस, जिसमें Uttar Pradesh food and civil supplies department winner रहा। प्रधानमंत्री आवास योजना अवार्ड्स 2020 में इस साल विशाखापट्टनम म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन को as best performing civic body choose किया है। वहीं मिर्जापुर को बेस्ट परफॉर्मिंग म्यूनिसिपल बॉडी का खिताब मिला। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने टेलीकॉम सेक्टर से related national security directives launch किए हैं। ऐसा नेशनल सिक्योरिटी पर्पस से किया जा रहा है और इसके अंडर सर्विस प्रोवाइडर्स को गवर्नमेंट के डिक्लेयर किए हुए सोर्सेज से ट्रस्टेड प्रोडक्ट्स ही परचेज करने होंगे। इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने इंडिया का हाईएस्ट मीटियोरोलॉजिकल सेंटर लद्दाख में एस्टैब्लिश किया है, जिसकी हाइट है 3500 metres. Indian union health minister Shri Harshvardhan को गावी बोर्ड के मेंबर के रूप में नॉमिनेट किया गया है और वो इंडिया को 2021 से 2023 के बीच रिप्रेजेंट करेंगे। पीएम मोदी ने recently national common mobility card launch किया है। इस कार्ड के थ्रू अब पैसेंजर्स रूपे डेबिट कार्ड से सभी ट्रांजिट रिलेटेड पेमेंट्स के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, इंक्लूडिंग द मेट्रो। ये कार्ड 2022 से सभी मेट्रोज में अवेलेबल रहेगा और सिलेक्टेड 23 बैंक्स इस कार्ड को इशू कर सकते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ दिन पहले इंडिया में ग्रीन यानी बायोफ्यूल को प्रमोट करने के लिए ई ट्वेंटी फ्यूल इंट्रोड्यूस किया है। यहाँ ई ट्वेंटी का मतलब है 20% इथेनॉल और 80% गैसोलीन का मिक्सचर। ई ट्वेंटी फ्यूल को इस्तेमाल करने के कई फायदे हैं, जैसे वेहिकुलर एमिशन रिड्यूस होगा, ऑयल इंपोर्ट कम होगा और ग्रीन हाउस गैसेस जैसे हाइड्रोकार्बन्स और कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन भी कम होगा।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने National डिजिटल हेल्थ मिशन के लिए health data management policy approve की है, जिसमें डेटा प्राइवेसी प्रोटेक्शन के लिए मिनिमम स्टैंडर्ड्स लाए गए हैं। ये पॉलिसी एक गाइडेंस डॉक्यूमेंट की तरह काम करेगी। Pandit Deendayal Upadhyay telecom skill excellence awards 2020 इस बार दिया गया श्रीनिवास कारणम को, उनके cost effective technical solution for deep sea communication के लिए। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया को golden peacock environment management award 2020 steel sector में दिया गया। ये अवार्ड सेल को एनवायरमेंटल फ्रेंडली इंडस्ट्री मेजर्स अपनाने के लिए दिया गया है। इसरो ने इंडिया में पहला dedicated control centre for space situational awareness setup किया है, जिसका नाम है network for space object tracking and analysis. In short form it can be called Netra. इसका काम होगा इंडिया के सभी स्पेस एसेट्स को मॉनिटर, ट्रैक और प्रोटेक्ट करना। बढ़ते हुए फार्मर प्रोटेस्ट को देखते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक 100 पेज की e booklet putting farmers first launch की है, जिसमें इन फार्मर्स की सक्सेस स्टोरीज को दिखाया गया है जिन्हें कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से फायदा हुआ है। Let's move on to international current affairs. हाल ही में रिलीज किए गए यूएस एयर क्वालिटी इंडेक्स के अकॉर्डिंग लाहौर वर्ल्ड की सबसे पोल्यूटेड सिटी है with a particulate matter rating of 423। उसके बाद आती है New Delhi with rating of 229 and Kathmandu with a rating of 178। Merriam Webster dictionary ने वर्ड पैंडेमिक को 2020 का सबसे टॉप वर्ड चुना है। WHO released world malaria report 2020 में ये पाया गया कि इंडिया ने साउथ ईस्ट एशिया में सबसे ज्यादा मलेरिया केस रिडक्शन रिकॉर्ड किया है। जहां इंडिया में साल 2000 में 20 मिलियन केसेस थे, वहीं अब ये गिरकर 2019 में 5.6 मिलियन रह गए हैं। इसके साथ ही वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने वर्ल्ड ट्रेड रिपोर्ट 2020 लॉन्च की है। इस रिपोर्ट में टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस और डिजिटल इनोवेशन के लिए लाई गई गवर्नमेंट पॉलिसीज को एनालाइज किया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक करीब 115 कंट्रीज ने कोविड 19 के बाद नई डिजिटल और इंडस्ट्रियल स्ट्रैटेजीज को अपनाया है। इसमें tax breaks, data access, tech hubs और रिसर्च एंड डेवलपमेंट भी शामिल है। वार्की फाउंडेशन द्वारा दिए जाने वाले ग्लोबल टीचर प्राइज 2020 इस बार दिया गया है रंजीत सिंह दिसेले को। रंजीत सिंह महाराष्ट्र के सोलापुर में एक प्राइमरी स्कूल टीचर हैं। इंडिया और यूएसए ने हाल ही में अंडरस्टैंडिंग ऑन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी पर एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है। इसके थ्रू दोनों देशों के बीच आईपी एक्सचेंज की बेस्ट प्रैक्टिसेस और इंटरनेट प्रोटोकॉल नॉलेज फैसिलिटेट कराई जाएगी।
Time Kid of the Year award 2020 जीता है गीतांजलि राव ने, जो कि एक इंडियन अमेरिकन है। ये अवार्ड उन्हें टेक्नोलॉजी का यूज करके गंदे पानी से जुड़े प्रॉब्लम्स पर काम करने के लिए दिया गया। सेरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सीईओ अदार पूनावाला को Asian of the Year award से नवाजा गया। मिस्टर पूनावाला इस अवार्ड को पाने वाले छह लोगों में से एक हैं। This award is provided by a Singapore daily Straits Times. UNESCO ने वर्ल्ड हेरिटेज सिटीज में इंडिया की दो और सिटीज को शामिल किया है, ओरछा और ग्वालियर। ये यूनेस्को के अर्बन लैंडस्केप सिटी प्रोग्राम के अंडर किया गया है। यूएन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन अवार्ड 2020 दिया गया है इन्वेस्ट इंडिया को। ये award UN Conference on Trade and Development ने अनाउंस किया। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने recently Indian origin global health expert Anil Soni को अपना पहला सीईओ चुना है। Times Person of the Year award 2020 दिया गया है doctors, nurses, grocery store employees, delivery people जैसे कोविड वॉरियर्स को। New Climate Institute, German Watch और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क ने Global Climate Change Performance Index release किया, जिसमें India is still in top 10 greenhouse emitters globally. UK Covid vaccine launch करने वाली पहली कंट्री बनी है। इसे डेवलप किया है pharma companies Pfizer and BioNTech ने। यूनाइटेड नेशंस ने हाल ही में ये रेजोल्यूशन पास किया है कि 27 दिसंबर को International Day of Epidemic Preparedness mark किया जाएगा। जर्मन चांसलर एंजेला मर्केल को Forbes World's 100 Most Powerful Women list में टॉप पर रखा गया है। The Ramanujan Prize for Mathematicians 2020 दिया गया है रियो डी जेनेरो की डॉक्टर कैरोलिना आराजुओ को। Centre for Economics and Business Research के अकॉर्डिंग 2025 तक इंडिया वर्ल्ड की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगी। अभी फिलहाल इंडिया सिक्स पोजीशन पर है। ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स 2020 में इस बार इंडिया की रैंक है 111th। 2019 में इंडिया 94th rank पर था। ये इंडेक्स 79 अलग-अलग इंडिकेटर्स की हेल्प से हर कंट्री की पर्सनल और इकोनॉमिक फ्रीडम को कैलकुलेट करता है। टाटा ग्रुप के चेयरमैन रतन टाटा को Global Visionary of Sustainable Business and Peace Award से सम्मानित किया गया। यूएन डेवलपमेंट प्रोग्राम द्वारा रिलीज्ड ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में इस साल इंडिया की रैंक है 131 विद अ स्कोर ऑफ 0.640।
यूएनईपी ने रिसेंटली सेवन यंग एनवायरमेंटलिस्ट को young champions of the earth 2020 award दिया है। यह अवार्ड हर साल सात एंटरप्रेन्योर्स को दिया जाता है जिनकी उम्र 30 साल से कम है। इस साल ये अवार्ड मिला है केन्या के जाम्बी मेटी, चाइना के शाओआ रेन, इंडिया के विद्युत मोहन, ग्रीस के लेफ्ट्रिस अरापाकिस, यूएसए के नेरिया अलीशिया गराशिया, कुवैत के फातिमा अल-जलजला और पेरू के मैक्स हिडाल्गो क्विंटो को। आइए बढ़ते हैं Sports Current Affairs की तरफ। बहरीन में हुए फॉर्मूला वन सखीर ग्रैंड प्रिक्स 2020 जीता है मेक्सिको के सेगियो पेरेज ने। इसमें सेकंड पोजीशन पर रहे फ्रांस के एस्टेबैन और थर्ड प्लेस पर थे कनाडा के लॉन्स स्ट्रॉल। स्पेन में हुए मेंस हाफ मैराथन 2020 को जीता है केन्या के किबीवॉट कैंडी ने। Youth affairs and sports ministry ने ये अनाउंस किया है कि government all over India thousand Khelo India centre start करने वाली है। इससे रिटायर्ड Sports पर्सन्स को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा और इंडिया में Sports कल्चर को बढ़ावा भी। वर्ल्ड हेवीवेट टाइटल में यूके के एंथनी जोशुआ ने बुल्गारिया के कुबरात पुलेव को हराते हुए अपना टाइटल इस साल भी रिटेन किया। एफआईसीसीआई इंडिया अवार्ड्स 2020 में विमेंस शूटर एलावेनिल वेलारिवान और रेसलर बजरंग पूनिया को sports person of the year award दिया गया। अनिल कुंबले को बेस्ट कंपनी प्रमोटिंग Sports का अवार्ड दिया गया। आईसीसी ने हाल ही में अनाउंस किए हैं मेंस और विमेंस टी ट्वेंटी, ओडीआई और टेस्ट क्रिकेट रिलेटेड अवार्ड्स। आइए नजर डालते हैं इन अवार्ड्स पर। Sir Garfield Sobers award for male cricketer of the decade दिया गया है इंडिया के आर अश्विन और विराट कोहली, इंग्लैंड के जो रूट, श्रीलंका के कुमार संगकारा, ऑस्ट्रेलिया के स्टीव स्मिथ, साउथ अफ्रीका के एबी डिविलियर्स और न्यूजीलैंड के केन विलियमसन को। वहीं Rachael Heyhoe Flint award for ICC female cricketer of the decade दिया गया है इंडिया की मिताली राज, न्यूजीलैंड की सूजी बेल्स, ऑस्ट्रेलिया की मेग लैनिंग और एलिस पेरी, इंग्लैंड की सारा टेलर और वेस्टइंडीज की स्टेफनी टेलर को और विराट कोहली को male cricketer of the year चुना गया। ग्लोब सॉकर अवार्ड्स में player of the century award दिया गया है एस फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो को। वहीं बेयर्न म्यूनिख ने क्लब ऑफ द ईयर का अवार्ड अपने नाम किया। कोलोन रेसलिंग वर्ल्ड कप में इंडिया के अमित पंघल ने गोल्ड जीता, वहीं सतीश कुमार ने सिल्वर मेडल अपने नाम किया।
इंडियन Sports मिनिस्ट्री ने योगासन को as a competitive sport formally recognise किया है। इससे अब योगा को भी गवर्नमेंट फंडिंग मिल सकेगी और अब से योगा कई Sports इवेंट्स का भी पार्ट बनेगा। चलिए क्विकली नजर डालते हैं लीगल Current Affairs पर भी। सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट का सपोर्ट करते हुए कहा कि लॉटरीज पर जीएसटी चार्ज किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने case Inderjit Singh Sodhi versus chairman Punjab electricity board में ये साफ कहा कि अगर स्पेशल लीव पिटीशन डिसमिस हो भी जाती है तो केस के क्वेश्चन ऑफ लॉ पर कोई इफेक्ट नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ने Sumedh Singh Saini versus state of Punjab में कहा कि एफआईआर लॉन्च करने में हुई देरी एंटिसिपेटरी बेल के लिए एक वैलिड कंसिडरेशन है। सुप्रीम कोर्ट ने डॉक्टर नरेश कुमार मंगला वर्सेस अनीता अग्रवाल में मीडिया ट्रायल को हाईलाइट करते हुए कुछ यूं कहा, Selective leaks during investigation to media affects the right of the accused as well as the victim. This was it for today's video. अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और ऐसे ही monthly current affairs के लिए फॉलो कीजिए Legally Woke series only on Lawspectus. Channel को सब्सक्राइब कीजिए and press the bell icon to get notified about the upcoming videos. Thank you for watching.